नमस्कार दोस्तों, कहा जाता है कि श्री कृष्ण वास्तुशास्त्र के भी महान ज्ञाता थे। समय समय पर उन्होंने धर्मराज और युधिष्ठिर को भी वास्तुशास्त्र के ज्ञान दिए। उन्होंने पांच ऐसे पेड़ पौधों के बारे में बताया जो घर या घर की सीमा पर नहीं लगाने चाहिए। ये पौधे विनाशकारी होते हैं और घर के लोगों की उन्नति और प्रगति को रोकते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में पेड़ पौधे लगाना शुभ होता है। इससे सकारात्मक और शुभता आती है। लेकिन कुछ ऐसे पौधे भी हैं जो वास्तु के अनुसार घर में या घर की सीमा पर नहीं लगाने चाहिए। कहा जाता है कि भवन के मुख्य द्वार पर किसी वृक्ष की छाया का पड़ना अच्छा नहीं माना जाता। इससे छाया भेद उत्पन्न होता है। वास्तु के अनुसार इससे दोष उत्पन्न होता है, जो घर के सदस्यों के लिए अशुभता लेकर आता है। कहा जाता है कि घर के उत्तर दिशा में पाम और कनक चंपा का पौधा लगाने से धन में वृद्धि होती है। यदि घर के मुखिया बिजनेस करते हैं तो उन्हें घर की सीमा पर बेल या नीम का पौधा लगाकर उसका पालन पोषण करना चाहिए। इससे व्यापार में अधिक लाभ होता है। घर के मुख्य द्वार को मनी प्लांट या अन्य सुंदर लताओं, फूलों और पौधों से सजाना शुभ होता है। लताएं यदि नीचे से ऊपर की ओर आती हैं तो शुभता लाती हैं। वहीं देखा जाए तो अगर लताएं ऊपर से नीचे की ओर आए तो अधोगति होती है, जो अशुभता लेकर आती है। इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आप लताएं ऊपर से नीचे की ओर ना लगाएं। अब बात करते हैं केले के पौधे की। घर पर केले का पौधा लगाना अत्यंत शुभ माना जाता है। इससे जीवन में खुशहाली और सकारात्मकता आती है। लेकिन इसे घर के पीछे लगाना चाहिए। यदि घर के सामने लगाना हो तो इसे तुलसी के पौधे के पास लगाना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि केले के पेड़ में भगवान विष्णु का, जबकि तुलसी में देवी लक्ष्मी का वास माना जाता है। वास्तुशास्त्र में ये भी कहा गया है कि घर के सामने कांटेदार पौधे नहीं लगाने चाहिए। ऐसे पौधे घर के वास्तु को प्रभावित करते हैं। घर के छोटे बच्चों के लिए ये बहुत नुकसानदायक होते हैं। कहा जाता है कि ऐसे पौधे जिसके पत्तों, फूलों को काटने या तोड़ने पर दूध निकलता है, उन पौधों को घर में नहीं लगाना चाहिए। यह घर में रहने वालों के स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता। धार्मिक दृष्टिकोण से ऐसे पौधे लगाने से घर की सुख समृद्धि चली जाती है और नकारात्मकता आती है। ऐसा भी कहा जाता है कि घर में कभी सूखे या मुरझाए हुए पौधे नहीं लगाने चाहिए। ऐसा वास्तु के अनुसार अशुभ माना जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं, यदि आप ऐसे पौधे को देखते हैं तो उससे आपके स्वभाव में भी परिवर्तन होता है। इसलिए इस तरह के पौधे तुरंत घर से हटा देने चाहिए। खासकर तुलसी का सूखा हुआ पौधा तो कभी घर में रखना ही नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा पौधा दुर्भाग्य लेकर आता है।
बोनसाई का पौधा। बोनसाई का पौधा भी घर में नहीं लगाना चाहिए, चूँकि वैज्ञानिक के तरीके से ऐसे पौधों की ग्रोथ रोक दी जाती है, इसलिए ऐसे पौधे को घर पर रखने से घर वालों की ग्रोथ रुक जाती है और सकारात्मकता भी रुक जाती है। बबूल का पेड़। बबूल का पेड़ भी घर पर नहीं लगाना चाहिए। यह कांटेदार पौधा होता है और घर परिवार वालों की सेहत और सकारात्मकता को रोक देता है। कैस्टर का पौधा। कैस्टर का पौधा भी घर पर बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए। इस पौधे का बीज बहुत ही विषैला होता है, जो किसी की भी जान ले सकता है। इसे घर के आसपास भी ना लगाने की सलाह दी जाती है। बेर का पेड़। इसे भी कभी घर में नहीं लगाना चाहिए। इससे घर और वहाँ रहने वाले लोगों के जीवन में नकारात्मकता आती है। अगर बेर का पेड़ घर पर हो तो आर्थिक समस्या होने के साथ ही धन की हानि भी होने लगती है, इसलिए इसे नहीं लगाना चाहिए। पपीते का पेड़। घर में पपीते का पेड़ तो कभी भी नहीं लगाना चाहिए। इसे बहुत ही अशुभ माना जाता है। यदि यह खुद से उग जाए तो फल आने के बाद इसे तुरंत उखाड़ कर फेंक देना चाहिए। पीपल का पेड़। यदि पीपल का वृक्ष भवन के पूर्व दिशा में हो तो इसे अशुभ माना जाता है। इससे घर में निर्धनता आ सकती है। अब बात करते हैं वट वृक्ष की। यदि वट वृक्ष घर की पश्चिम दिशा में हो तो घर में शोक का काल बना रहता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हमने आपको छह ऐसे पौधों के बारे में बताया जिसे घर में लगाने से घर में सकारात्मकता आती है और घर में गरीबी भी देखने को मिलती है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। तो अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.